स्टूडेंट्स, लास्ट टर्न में हमने प्रिंसेस सितंबर जो एक बहुत ब्यूटीफुल स्टोरी थी उसे कवर किया था। आज हम उसकी एक्सरसाइजेस करेंगे, ठीक है। फर्स्ट है the princess burst into tears because, क्यों रोने लगी थी वो? द रीज़न वाज उसका जो पेट पैरट था वो मर गया था। So it is option number third, her pet parrot died. Then second है प्रिंसेस सितंबर की सिस्टर ने उसे एडवाइस किया था कि उसे अपनी बर्ड को केज में रखना चाहिए। ऐसा क्यों किया था? So it is option number four, क्योंकि वो लोग उससे जलते थे, it made them jealous. And C है the nightingale was unable to sing in the golden cage because, तो वो क्यों नहीं गा पा रहा था? क्योंकि उसे फ्रेश एयर चाहिए थी एंड फ्रीडम चाहिए था गाना गाने के लिए। तो that is your option number second, ठीक है। इसके rest of the question answers मैं आपको इमेजेस के फॉर्म में प्रोवाइड कर दूंगी, आप खुद से भी ट्राई करिएगा। काफ़ी सिंपल चैप्टर था। एंड नेक्स्ट मूव करते हैं हम लोग चैप्टर नंबर एट इमेजिन पे। So here we are children, chapter number eight imagine. ये एक्चुअली एक पोएम है जिसे लिखा है जॉन लेनन ने। अगर आपको इसकी हिस्टोरिकल इम्पोर्टेंस बताऊं तो ये सॉन्ग है जो लिखा गया था वियतनाम के वॉर के टाइम पे। उस टाइम पे ऐसे कुछ इवेंट्स हो रहे होंगे जिन्होंने जॉन लेनन को इंस्पायर किया होगा इसे लिखने में। तो बहुत सिंपल सा है, ठीक है, आप इसको ईजिली रीड करिए एंड ईजिली आप इसका मीनिंग भी समझ जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Imagine, imagination, first thing, imagine का मतलब आप सब समझते हैं, कुछ ऐसा सोचना अपने ही मन में, लाइक जो पॉसिबल हो ना पॉसिबल हो। इमेजिन तो आई थिंक सारे बच्चे रिलेट कर सकते हैं। हम लोग हर कोई पर्सन कुछ ना कुछ इमेजिन करता है, राइट? काश ऐसा हो जाए, काश एग्ज़ाम्स बंद हो जाए, काश स्कूल वापस खुल जाए and all that. So that imagination से आप सब लोग रिलेट कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं। Imagine there is no heaven, it is easy if you try. First line में वो कहता है इमेजिन करो कि कोई हेवन ही नहीं है, कोई स्वर्ग ही नहीं है। आसान है, कोशिश करो, अगर कोशिश करोगे तो ऐसा इमेजिन करना आसान है। No hell above us, above us only sky. कोई हेल नहीं है हमारे, मतलब हमारे ऊपर। हम लोग मानते हैं ना कि जब हम मर जाएंगे तो स्वर्ग होगा, नर्क होगा, एंड हम लोग उसी के लिए अपने सारे काम करते हैं। मतलब अगर हम अर्थ पे हैं, धरती पे हैं, तो हम कोई भी काम कर रहे हैं तो हम इसीलिए कर रहे हैं कि बाद में हमें स्वर्ग मिले या नर्क मिले। तो कहते हैं मान लो कि ना कोई स्वर्ग है ना कोई नर्क है, ठीक है, एंड हमारे ऊपर सिर्फ एक स्काई है। Imagine all the people living for today. And हर कोई क्यों जी रहा है?
आज के लिए जी रहा है। क्यों जी रहा है? आज के लिए जी रहा है। नेक्स्ट है imagine there is no country it isn't hard to do फिर वो कहता है इमेजिन करो कि कोई देश ही नहीं है। ठीक है? फिर जब कोई देश नहीं होगा तो कुछ मारने के लिए नहीं होगा, किसी और को मारने के लिए नहीं होगा या खुद मरने के लिए नहीं होगा। लाइक नथिंग टू किल और डाई फॉर हम लोग क्यों किसी दुश्मन देश के लोगों को मारते हैं अपनी देश के लिए? एंड खुद भी क्यों मरते हैं? अगर जो सोल्जर्स हैं वो खुद क्यों मरते हैं अपने देश के लिए? जब देश ही नहीं होगा तो किसी के लिए ना मरेंगे, ना किसी को मारेंगे। कोई रिलीजन भी नहीं होगा, कोई रिलीजन भी ना हो, कोई धर्म भी ना हो, सारे लोग आपस में कैसे रहेंगे? पीसफुली रहेंगे। सो ये इसकी सेकेंड इमेजिनेशन थी। फिर वो कहता है, आप बोल सकते हैं कि मैं एक ड्रीमर हूँ, आप सोच सकते हैं कि मैं एक सपना देखने वाला हूँ मतलब ये हकीकत नहीं है है ना, ऐसा कभी नहीं हो सकता। पर वो कहता है but I am not the only one मैं केवल इकलौता नहीं हूँ जो ऐसा सोचता हूँ, ऐसे बहुत सारे लोग हैं। हो सकता है आप भी किसी दिन ज्वाइन करें, हो सकता है कभी आप भी ऐसा सोचने लगें कि ना कोई देश हो, ना कोई स्वर्ग नर्क के बारे में सोचे, ना कोई रिलीजन हो हो सकता है कभी आप भी ऐसा सोचें। एंड तब क्या होगा, पूरी दुनिया एक हो जाएगी। Imagine no possessions I wonder if you can no need for greed or hunger a brotherhood of man. बच्चों अभी तक आपने देखा वो हमेशा कह रहा है कि इट्स ईजी या इतना मुश्किल नहीं है, बट अब जब पोजेशंस की बात आती है, पोजेशन मतलब जो हमारी चीज़ें हैं, लाइक आपकी चीज़ें, आपके घर की कार, आपकी साइकिल, आपका घर, ठीक है, जो भी चीज़ें आपके पास है वो पोजेशंस हैं। तो कहता है अब इमेजिन करो कि आपके पास पोजेशन ही नहीं है। एंड बच्चों इस पॉइंट ऑफ टाइम पे आके पोएट कहता है कि I wonder if you can, शायद तुम कर पाओ, मतलब मैं सोचता हूँ तुम कर पाओगे कि भी नहीं, क्योंकि ये इमेजिन करना हम लोग ह्यूमंस के लिए काफ़ी मुश्किल है। आप सोच के देखो ना आपका घर है, ना कार है, ना कुछ है, आपके पास कुछ नहीं है, ठीक है। और जब आपके पास कुछ नहीं होगा एंड हर किसी के पास कुछ नहीं होगा तो कोई ग्रीड और कोई हंगर ही नहीं रह जाएगी, सब बराबर होंगे। नेक्स्ट पेज पे मूव ऑन करते हैं बच्चों। No need for hunger, greed or hunger, a brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. मतलब वर्ल्ड में जितने भी रिसोर्सेज हैं, अगर पानी है तो वो सबका है, कोई भी चीज़ है, ठीक है, तो वो सबकी सांझी है, मतलब सब उसको मिल के यूज़ करेंगे, ठीक है। तो अब कितना अच्छा हो जाएगा। You may say I am a dreamer but I am not. आप बोल सकते हो कि मैं सपने देखता हूँ बट ऐसा नहीं है, मेरे जैसे ऐसे बहुत हैं। एंड हो सकता है किसी दिन आप भी हमें ज्वाइन करें एंड आपकी भी ऐसी ही सोच हो, आप भी यही इमेजिन करें। So this was the simple poem. अब आप इसके वर्ड मीनिंग्स, दो ही वर्ड मीनिंग्स हैं, पोजेशंस एंड ब्रदरहुड, ठीक है। ब्रदरहुड भी सिंपल है, feeling of kinship with another people, ठीक है। चलिए फिर आज हम इसको यहीं एंड करते हैं। आप वर्ड मीनिंग्स कर लीजिएगा एंड एक्सरसाइजेज खुद से ट्राई करिएगा। मैं इससे पहले चैप्टर की एक्सरसाइजेज आपको सेंड कर दूंगी एंड इसकी एक्सरसाइजेज आप ट्राई करिएगा, फिर नेक्स्ट टर्न में मैं वो भी प्रोवाइड कर दूंगी। Thank you children.